सच्च्रकाल नमस्कार आद आप तुसी वीक्रियों देसी चैनल ते एक बड़ फेरतों तो हाड़े ली लेके हाजरां पंजाबी एंटर्टेन्मेंट इंडस्ट्री तिनाल छोड़ी हुई लेटेस्ट अपडेट है वेल अपडेट है वर्सिटाइल आठस्ट गिपी गरेवाल देनाल जी हाँ जो कि सिंगर ने, आक्टर ने, प्रड्यूसर ने ते डिरेक्टर वी ने दाजी कि उन्हाँ दे आउन वाले पंज प्रोजेक्ट्स दे बारे आपपा इस वीडियो देविच चेर्चा करांगे सबतों पहला गाल कर दे उन्हों दी माच अवेटेड फिल्म्स दे विचों एक कैरी ओन जट्टा 3 दे बारे जी हाँ कैरी ओन जट्टा 3 जो कि जल्दी ही सिनेमा करां दे विच लगन वाली है, फिल्म नू डिरेक्ट कीता है समीप कांग ने ते एकवारी फिर्तों सानू गिपी गरेवाल, बी अन शर्मा, बीनूट लों, गुर्परित को गीते हार भी सांगा दी जड़ी कैमिस्ट्री ओन स्क्रीन विखन नू मिलेगी इस फिर्म दे विचे सानू जिस्वंदर पला करमजीत अनमोल ते होर बहुत सारे आर्टस्ट भी मुख पुमिकावा दे विचे नजर ओन वाले ने इस तो अलावा दाजी है कि फिल्म नू डिरेक्ट समीप कंग नहीं कीता है जिना ने ओल्डेडी कैरियों जट्टा ते कैरियों जट्टा टू भी डिरेक्ट कीती है Carry on जटा 3D release date भी सांजी कीती गई है फिल्म 29 जून 2003 यानि कि इस साल जून दे महीने वेचे release होन वाली है इस तो इलावा उना दी warning 2 है जिसनों बहुत ही ज़ादा excitement दिनाल उडी किया जा रहे है फिल्म नों direct कीता है अमर हुंदल ने ते लिख्या ते प्रड्यूस कीता है गईपी गरेवाल ने खुद एफिल्म दी इस साल रुलीज होन वाली है और एफिल्म ने सानों थोड़ा जब वद इंतजार करना पहुएगा इस साल नवेंबर दे महीने विच रुलीज होन वाली है हमबल मोशन पिक्चर्स दे बैनर थले इस सोलावा गिपी गरेवाल दी तीसरी फिल्म है मंजे बिस्तरे 3 जिस्दे बारे बेस अबरी दिनाल इंतजार कीता जा रहा है क्योंकि इस फिल्म दी या पहली हैं दो इंस्टॉल्मेंट्स ने दर्शरकां दा दिल जिती है ते दर्शरका नो काफी जादा पसंद विया हैं याने इस फिल्म दी टेग लाइन है व्या कादा जे मंजे बिस्तरे कठे ना कीते फिल्म दी पोस्टर सोशल मीडिया दे जरीए सामने आ चुक है ते इस फिल्म दी प्रेजेंट कारेने हमबल मोशन पिक्चर्स यानि की प्रेजुस कारने गिपी गरेवाल और रवनीत कारेवाल फिल्म नो डिरेक्ट कीता है बलजीत सिंग डेओ ने जो की अल्रड़ी पंजाब इंडस्ट्री दे विच वड़ा नाम है इस फिल्म दी रिलीस डेट दी गल करिये ते 26 जुलाई 2004 यानि की इस साल जुलाई दे महिने विच गिपी गरेवाल दी ए फिल्म रुलीज हून वालिया इस तो अलावा होना दी फिल्म शेरां दी कौम पंजाबी दी गल कर दिया इस फिल्म दी कहाणी नू गिपी गरेवाल ने आप लिक्या है गिपी गरेवाल दी एक वारियर वाली लुक सानू इस फिल्म दे विच विखन नू मिलेगी डिरेक्टर भी इस फिल्म दे गिपी गरेवाल ने ते पडियूस कीता है अमर दीप गरेवाल ने इस फिल्म 2004 दे विच रिलीज होवेगी लंबा समय इंतजार इस फिल्म ले करना पवेगा क्योंकि इस फिल्म वर्थ बेटिंग है देखन तो ही पता लग रहा है इस फिल्म दे पोस्टर नू फिल्म इस्ट संशाइन प्रडक्शन दे बैनर हेट रिलीज होन वाली है इस फिल्म दे रिलीज रेट दे गल करिये ते 12 अप्रेल 2004 नू एक फिल्म रिलीज होन वाली है यानि कि इस फिल्म ले थोड़ा जया इंतजार सानू पद करना पवेगा इस तो इलावा जिकर गल करिये वगिपी गरेवाल दे अगले प्रजेक्ट दी ते ओ है मौजा ही मौजा इस फिल्म दी खास चीज है कि बिनू टलो गिपी गरेवाल दे करम जीतन मोल दी बाकमाल केमिस्ट्री परफेक्ट कॉमेडी टायमिंग ते डायलोग डिलिवरी सान नू एक वर फिर तो स्क्रीन ते विखन नू मिलेगी मौजा ही मौजा प्रेजेंट कारेने इस्ट सेंशाइन प्रडक्शन्स फिल्म नू डिरेक्ट समीप कंग दे वलो कीता जा रहा है जो कि अलुडी कॉमेडी फिल्मा बनोन दे किंग मने जान दे ने परड्यूस कीता गया है अमर्दीप गरेवाल दे वलो डायलोग लिखे ने नरेश कठूरिया दे वन अफ दे बेस्ट डालोग राइटर्स ने ओ कॉमेडी फिल्मा दे जॉनर वेच श्टोरी ते स्क्रीन प्ले लिखे है वैभव शुरेया ने ते दाजी कि ये फिल्म अठ सतंबर दोजार तेईनू सिनमा करां दे वेच लगण वाली है इस तो लावा गिपी गरेवाल ने हाली दे विच एक खोर फिल्म अनाउंस कीती है जिस्दा नाम है जटनू चुडएल तकरी एस फिल्म दे विच सानू गिपी गरेवाल ते सरगुन महता दी जोडी नजर आवेगी सिनमा करां दे विच लगजावेगी यानि कि गिपी गरेवाल ओल सेट ने अपने फांस नू बाक टू बैक एंटूटेन करन ले सो इना विचो केडी फिल्म दा सब्तो बाद अंतजार है दस सक दियो कॉमेंट सेक्शन दे विचो फिला आव देली वससे नाई पॉलवूर्ड इंडस्ट्री नाल जुडिया होंगा लेटिस्ट अब्डेट वीडियो ते इंट्रवियोस लेए तुसे जुड़े रहो देशी चैनल देनाल तन्वा